इस ओनलाइन कोर्स में आप सब लोगों का बहुत स्वागत है और ये विशे मुझे व्यक्तिकतरुप से बहुत पसंद है इस इसे विशे है जिनोंने की मुझे बहुत कुतुहल पैदा किया है मुझमें और बहुत excitement बहुत अच्छा लगता है इन चीजों को पढ़ने में ऐसे तो फिजिक्स का हर एक विशह जो है वह अपने आप में केमिस्टरी का विएलोजी का साइन्स का अपने आप में बहुत रोचक होता ही है लेकिन अलग अलग लोगों की अलग अलग चीजों के अंदर में ज्यादा मज़ा आता है इसको अगर हम बिना इसके विश्टार में गए हुए इसके कुछ रिजल्स केवल कहें तो लगेगा कि मैं बिलकुल किसी दूसरे जगत की बात कर रहा हूं अब इसमें हम लोग लेंग्थ कॉंट्राक्शन की बात करते हैं कि किसी चीज की लंबाई अपने आप में निश्चित नहीं है अगर मैं कहां से देख रहा हूं उसको उसके अनुसार उसके लंबाई मुझे अलग-अलग मिलती है और मिलती है का मतलब यह नहीं कि मेरे और मिल्म le加 एक विट्य देखे तो बताया कि एक लॉक इस रीर्ट से चल रही है दुसरे से चल रही है टुन पर आडॉकस की बात करते हैं दो जुरवा अगर भाई हो एक जमीन पर रहे और दूसरा कहीं अंतरक्ष की यातरा करने चला जाए और बहुत सालों के बाद बहुत स्पीड से यातरा करके वापिस लोटे तो दोनों की उम्र में बहुत फर्क हो सकता है बहुत बूढ़ा नजर आ सकता है और उसी के बगल में खड़ा हुआ उसका जुर बना दी और उल्टी पुल्टी और उसमें से बड़ी सुंदर सुंदर रिजल्ट निगल करा रहे हैं इसी बात नहीं है यह है वैसा अपनी दुनिया है वैसी और इसी के आधार के उपर हमारा GPS सिस्टम और बहुत सारी चीज़ें जो बनती है वह इसी के आधार पर बनती है हमारी जो प्रकृती है वह अगर ऐसी नहीं होती तो हमारा GPS का सिस्टम काम नहीं करता है अगर हमने सीधा सीधा न्यूटन लोगे नुशार अपना GPS बनाया होता तो हम जाने को कहते कहीं म्यूजिक कंसर्ट में हो जकता तो हमें होस्पिटल पहुंचा देता है वह जीपिए से पगए मोशन इनकी बात श्घुरू करेंगे कि हम कब किसी चीश को रेस्ट में कहते हैं कब किसी चीश को मोशन में कहते हैं कि यह कि 가능 होऊ ए वह वहाँ है को उसके लिए हमें x y z axis लेने चाहिए और x y z axis लेकर हम बता सकते हैं कि इस समय इस पार्टिकल का जो पॉजीशन है इस वस्तु का जो स्थान है वो कहां पर है X बराबर कितना Y बराबर कितना Z बराबर कितना तीनों निर्देशांग अगर आप बता दीजिए तो हम पक्का समझ जाते हैं कि अच्छा यह चीज यहां पर है तो location प्राप्त करने के लिए position प्राप्त करने के लिए मुझे सबसे पहले क्या चाहिए access system अक्ष अक्ष चाहिए एक्स आक्ष वाई अक्ष जेड़क हम लोग इस तरह का चत्र बनाते हैं यह दो लाइन इस ब्लैक बोर्ड के प्लेन में समझी जाती है और तिरची वाली लाइन जो है वह पर्पेंडिकुलर बोर्ड से पर्पेंडिकुलर ऐसा तो हम लोग एक एक एक्स एक्स लेते हैं और एक वाई एक्स लेते हैं और एक जेड़क्स लेते हैं अगर आप ऐसा एक्स और ऐसा वाई लेंगे तो जेड़क्स इस तरफ को निकल करके आएगा तो अगर हमारे पास यह तीन एक्स हों और उसके बाद हमारा लेंग्ट का स्केल हो हम बताए कि यह एक मीटर है या एक सेंटीमीटर है या एक मिलिमीटर है तो हमारे पास एक लेंग्ट का स्केल हो जिससे हम बता से कि यह इतनी दूर है वह उतनी दूर है वह उतना दूर है डिस्टिंसेज को हम नाप सकें तो हमारे पास एकस सिस्टम होना चाहिए और लेंग्ट का स्के होनी चाहिएए वह होना चाहिए है कि तब हम किसी चीज का position बता सकते हैं और अगर One समय के साथ नहीं बदल रहा हो एकने बदल रहा यह नहीं बदल रहा हो जैडनीं विर्याम अवस्था में और अगर इन तीनों में से कोई भी एक बदल जाए या दो बदल जाए या तीनों बदल जाए तो हम कहते हैं कि वो चीजे चल रही हैं तो ऐसे हम लोग करते हैं तो समय बदलने से पुजीशन नहीं बदल तो रेस्ट समय बदलने से पुजीशन बदले तो मोशन तो समय की भी एक बात आ गई और इसलिए हमारे इसके अंदर में एक को टाइम का भी स्केल होना चाहिए है और उसको ना पने की हमारे पास्में वबस्ता होने चाहिए तो लिंग्ड कई सकेल उसको नापनेकी वववस्ता टाइम का स्केल उसको नापनेकी वववस्ता X Y Z हमारी परपेंडिफलर तीन देखाएं जिनको हम अक्तिकेते हैं यह सब से जब आप बता दें तो इसको हम कहते हैं फ्रेम ओफ रेफरेंस या निर्देश तंत्र तो हम लोग जाने अन जाने में फ्रेम ओफ रेफरेंस का इस्तेमाल करते ही अपने जंदगे के अंदर में अगर हम हम जमीन पर सड़क पर चल रहे होते हैं सड़क खड़े होते हैं और कोई पूछता है कि वह मंदिर कहां पर है तो हम बताते हैं कि हाँ एक किलोमेटर इस सड़क पर चले जाओ फिर बाएं मुड़ जाना और आदे किलोमेटर के बाद आपको मंदिर मिल जाएंगा या चिरिया अगर बैठी है कहीं पर तो हम बताते हैं कि अच्छा इतनी दूरी पर वो पेड़ है और फिर इतनी उचाई के उपर चिरिया है तो हम निर्देश तंत्र के इस्तिमाल करते हैं हम ट्रेन में जब बैठते हैं तब हमारा निर्देश तंत्र जो होता है वो ट्रेन के साथ फिक् कलव है कि हमारी train के Frame में हमने XYZ इस अपने बना रखे हैं और वह Mississippi की दूरी देख रहे हैं और वो दूकर समय के साथ अगर बदल रही है То हम कहेंगे आगरा चल रहा है याने आगरा आने वाला है आगरा आ गया आगरा चला गया तो उस frame of reference में ये आगरा ये कानपूर ये जैपूर ये श्रीनगर ये सब चल रहे हैं लेकिन वही हम platform पर खड़े हो जाते हैं तो हम पूछते हैं ट्रेन आ गई क्या ट्रेन आने वाली है क्या ट्रेन चली गई क्या उस समय में हमारा जो station है व में मैंनपूरी मैं तो मैंनपूरी नहीं चलता है उससे हम 행ाल मुजफर पूर में तो उससमय मुदभत पूर नहीं चलता है लेकिन जमाब बैथा हैँ तो मुझा फ्रेम आफो ऑफिरेंस से देखने पर जो इस फ्रेम में र Watts में हैं दूसरे में चलती परतीत हो सकती hood ल दो प्रकार के कहे जाते हैं एक कहा जाता है इनर्शियल और दूसरा कहा जाता है नॉन इनर्शियल तो फ्रेम आफ रेफरेंस के भी दो प्रकार हैं एक है इनर्शियल और दूसरा है नॉन इनर्शियल कि इनर्सियल यानि जडत्वी और नॉन निंर्टी यानि और जडत्वी है के और इनकी बात करते हैं इनर्शल निनर्शल की तो इसके केंद्र में है न्यूटन का सब्हलानियम और Newton की गति का पहला नियम जो है वो है सब जानते हैं Newton's first law of motion कि अगर external force zero हो किसी कंड पे किसी particle पे किसी object पे अगर जो resultant force लग रहा है वो zero है तब वैसी हालत में अगर वो रेस्ट में है तो रेस्ट में पड़ी रहेगी अगर वो चल रही है तो uniform velocity से उसी straight line पे उसी दिशा में चलती रहेगे यानि acceleration zero होगा तो अगर force zero हो यदि force zero हो किसी particle पे किसी object पे तो उसका acceleration जो है वो zero होगा तुरन्ड वो zero होगा तुरन्ड जिर ने का मतलब velocity में पड़िवर्टन नहीं होगा अगर जिरो वो सिटी टेजरो भी रहेगी याने वो रेस्ट में हम ठीक है, और कई पार करते है कि नहीं है अब हमने हमegर हम एक खड़े है जमीन पर खड़े है यह हमारे टेबल रखी है यह टेबल के पर किताब नहीं तो जहां पड़ी होती है वहीं पड़ी रहती है विरामावस्था में है तो विरामावस्था में ही बनी रहती है तो यह न्यूटन के पहले अद्म हमें लगता है कि हाँ ठीक है जब तक कोई उठाएगा नहीं जब तक कोई बल नहीं लगाएगा तब तक कैसे परिवर् करने के लिए बल लगाते हैं तो यह कम करनी होती है तो हमें दिब लगाना पड़ता है हाथ के दोपर लगाते हैं मुझे चेंग होती है से धर्ती बल लगाती उसके कारण से वेलासिटी चेंज होती है तो बलका तो होना जरूरी है है अँअ लेकिन दिए अगर रहाम के सफर कर रहे हैं अच्छी खाओ लिए हम सो रहे और अचानक से बसके ड्राइवर ने ब्रेक लगा दिया, तो क्या होता है, अगर कर दिया, तो हम आगे की तरफ गिरने लगते हैं, अब यह आगे की तरफ हम पर किस ने बल लगाया, उससे में तो कोई बल लगाने वाला नहीं था, हम तो सीट पर बैठे हुए थे, मेरे बगल वाला थोड़ी दू पर बैठा था हम पर किसने आगे की तरह लगाया लेकिन तब भी हम आगे की तरफ गिरने लगते हैं बिना बल लगाये हुए हमारी विलासिटी में परिवर्तन आ गया बस के फ्रेम रेफ्रेंस से अगर हम काम कर रहे हैं बसके फ्रेम से अगर हम देख रहे हैं तो उस निर्देश तंत्र में जहां हमारे एक्स बाई जेड़ आक्से सब कुछ बस में बने हुए हैं पहले हम रस्ट में थे बस चल रही थी एक बढ़िया सड़क के ऊपर और ना हमारा एक्स बैठा था उसी के आज पास में था लेकिन जब बस पर ब्रेक लगा तो हम आगे की तरफ को गिरने लगे अर्था था हमारा जो एक्स वाई जेड़ था वो चेंज हो गया विलॉसिटी बदल गई पहले हम रस्ट में थे हम मोशन में आ गए बिना किसी बल लगे हुए तो ज जिसमें न्यूटन का पहला नियम काम नहीं करता है और कई फ्रेम ऐसे होते हैं जिसमें न्यूटन का पहला नियम काम करता है तो जिन फ्रेम में न्यूटन का पहला नियम काम करता है अर्थात अगर आप फोर्स नहीं लगाओगे तो विलॉसिटी में परिवर्तन नहीं और जिसमें बिना फोर्स लगाए भी एक्सेलरेशन हो जाए उसको हम कहते हैं नॉन इनर्शियल फ्रेम जड़त्विय का मतलब न्यूटन का प्रथम नियम प्रथम गती नियम लागू होता है और जड़त्विय नॉन इनर्शियल मतलब न्यूटन का प्रथम गती नियम लागू नहीं होता है तो नॉन इनर्शियल फ्रेम में जहां न्यूटन का प्रथम गती नियम लागू नहीं होता है वहां हम लोग कई बार उसको जवरजस्ती लागू कराने की कोशिश करते हैं और तब हम कहते हैं कि हमें भाई जो फोर्स लग रहे हैं उनके अलावा कुछ अलग से च्छद्म बल जिसको कहते हैं सुड़ो फोर्स जो नहीं है फिर भी हम अपनी जरुब से उसमें जोड़ देते हैं अपने समीकरण के अंदर में उन समीकरण में उन पदों को जोड़ना इसलिए जरूरी है कि हम न्यूटन के नियमों का इस्तिमाल कर पाएं तो इसको हम लोग कहते हैं सुड़ो फोर्स तो हम आपको दो फ्रेम्स दिखाने की कोशिश कर रहे हैं नौन इनर्शल फ्रेम्स एक यह प्लास्टिक का बॉक्स है और इस बॉक्स में आप देखें हमने एक्स आक्स बनाया है यह ओरीजिन है जेट एक्स हमारा जो है वह पानी के अंदर में लटकता हुआ बॉल देख रहे हैं धागे से इसको लटकाया हुआ है इस समय सबकुछ स्थिर है और बॉल की वेलासिटी भी जीरो बॉल अपनी जगह पर है ना इसका एक्स बदल रहा है ना वाई बदल रहा है ना जेट बदल रहा है लेकिन अगर मैं इस बॉक्स को और मेरी लेफ्ट डिरेक्शन में इसको यहां से इस डिरेक्शन में मैं एक्सलरेशन दो त्वरन दो इस बॉक्स को तो देखना कि इस बॉल का क्या होता है किदर जाता है यह यही रहता है एक्स बराबर जिरो पर ही रहता है या एक्स इसका पॉजिटिव हो best s koo is traf acceleration दिया तो जो ball है वह उस तरफ को गई यानि एक्स जो पहले 0 था वह एक्स बढ़ गया तो किसने फूर्स लगाया इस बोल के ओपर किसने फूर्स लगाया मैं तो बॉक्स को एक्सलेट कर जाएं बॉल पे एक्स दिशा के अंदर किसने फोर्स लगाया किसी ने भी नहीं लगाया फिर भी बॉल एक्स दिशा में चल पड़ा यह नौन इनर्शियल फ्रेम है जहां न्यूटन का प्रथम कतिनियम लागू नहीं होता है बिना फोर्स लगाय हुए भी एक्स डिरेक्शन में और इसका मोशन डिरेक्शन में शुरू हो गया यह नौन मर्शियल फ्रेम है फिर हम कता ही हम्हें तो न्यूटन का ही इस्वाल करना है तो कोई तो फोर्स में लेना पड़ेगाrina पर contenido या desire lire क्रता है वससमें आप मॉनलो का नाला है जो हम इसको करते हैं और यह बॉक्स दिर्स klarta जैं हम देखते हैं कि मोशन हो रहा है फिर हम केते हैं मान लो अपनी तरफ से कि उधर कोई तो फोर्स होगा उसी को हम च्छदमबल कहते हैं या सुड़ो फोर्स कहते हैं जो है नहीं लेकिन हम मानते हैं non-inertial frame में Newton's law का इस्तेमाल करने के लिए हम मानते हैं वो pseudo force है और ऐसी परिस्तिती में आप देखते हो कि यह जो frame है non-inertial frame है वो अपने आप उसका जिधर acceleration है उसके opposite direction में उसके उल्टे direction में यह pseudo force हम लेते हैं लगता तो नहीं है लेकिन हम लेते हैं हम कहते हैं कि हमने मान ल आते हैं और यह दूसरा frame इस प्रकार से है यह देखें यहां पर एक डिस्क है और इस डिस्क के ऊपर हमने यहां यह x-axis बना रखा है यह y-axis बना रखा है और केंदर पर origin है z-axis उपर की तरफ है और यही मेरा frame रहेगा इस x y-z की अपिक्षा यहां से हम देखेंगे x-axis है y x-axis है अगर x-coordinate नव बदले y-coordinate नव बदले z-coordinate नव बदले तो चीजें रेस्ट में हैं और अगर वो बदलती हैं तो वो चल रही है और कैसे चल रही है हम उसका path देख सकते हैं तो हम अभी इसके ऊपर कुछ चीजें डालना चाहते हैं आप देखें तो अब इसके ऊप हम कुछ करस्तानी करेंगे यह आटा है और इस आटे को हम धीरे धीरे इसके ऊपर बुरक रहे हैं और आप x-axis y-axis मेरे बने हुए हैं उनका ध्यान रखेगा कि यह हम देखे हमने इसके ऊपर थोड़ा आटा पुरक दिया है और अब हमारे पास में एक छोटा सा यह कला कला पदार्थ है रिंग जैसा इसको हम यहांपे और origin के पास में रख देते हैं यहां पर इसको हम रख देते यह जगे पर और यहीरा फ्रेम रहेगा यह Champ. य रहेंगे और इस डिस्क को अबमें गुमाता हूं और यह गूमता हुआ फुरेम बनेगा रोटेटिंग फ्रेम स्रेम बनेगा और हम इसके motion को देखना चाहते हैं यह मेरा object है, च़ाम जाता रहे है और नहीं जाता है उसको हम देखना चाहते तो हम URL को घुमा देते हैं और आप देखिए इसका रास्ता आपको दिख रहा होगा इसका रास्ता आपको दिख रहा होगा हमने इस काले काले पदार्थ को यहां रखा था और जिन के पास X-axis के पास यहां रखा था और यह खाली जगह आपको दिख रही होगे जहां से आटा हट गया है यह देखिए य इस फ्रेम में इस X Y Z के अनुसार जो शुरू में यहां पर था जिसका जो औरीजिन के पास में था इस रास्ते पर चलता हुआ इस डिस्क की अपेक्षा इस रास्ते पर चलता हुआ वो यहां पहुंच गया है तो इस फ्रेम में क्या हुआ इस फ्रेम में जो यह औरीजिन के पास था सो औरीजिन से दूर होता जा रहा है देखिए यहां शुरू में औरीजिन के काफी पास था अब यह और दूर हो गया यहां और दूर हो गया यहां और दूर हो गया और यहां और दूर हो गया तो ओरीजिन से यह बाहर की तरफ जा रहा है बाहर की तरफ किसने फोर्स लगाया इसके उपर यह डिस्क या यह आटा बाहर की तरफ तो फोर्स नहीं लगा रहे थे फिर भी यह बाहर की तरफ गया तो नॉन इंदर्शल फ्रेम में ऐसा होता है कि जिदर फोर्स नहीं लगता है उदर भी चीज़े जाती है यह उसका उदारन है इसी तरह से आप तरफ अगर यू जाना है तो यह उससे परपेंडिकुलर लंब दिशां के अंदर में घूम भी रहा तो एक और भी कोई फोर्स है जिसको डिफ्लेक्ट करा रहा है अपने पाथ से टिफ्लेक्ट करा रहा है उसके पाथ को कर रहा है तो घुनता वा जो फ्रेम होता है वो भी होता है और उसमें दो प्रकार के छदंबल हमें लेने पड़ेंगे अगर हम न्यूटन के नियम की भाषा में बात करें कि जिधर मोशन शुरू हो गया उदर जरूर कोई फोर्स होगा तो बाहर की तरफ जरूर कोई फोर्स होगा ऐसा हम कहेंगे हैनी फोर्स इसलिए उसको स लेना पड़ता है उसको कहते हैं को अपकेंद्र बल या सेंट्रिफ्यूगल फोर्स अभी मैं लिखूंगा बोर्ट पे और जो वेलासिटी के पर पेंडिकुलर की तरफ हमें बल लेना पड़ेगा क्योंकि उधर भी डिफ्लेक्शन हो रहा है उसको हम लोग कहते हैं कोरियो तो हमें घूमते हुए फ्रेम में अगर झूम रहा है इसा प्रेम है जिसमें एक्स वाइज एडी एक्सलरेट्र आखेंश हो रहा है तो हमें यह कर्योलं फोर्स यानि अपकेंद्रवल और कवरियोली फोष यह दो सूडो फोर्स लेने पड़ेंगे और घूम नहीं रहा हैक एक दिशा में जैसा ये box के समय था एक दिशा में के वाल एक्सलरेट हो रहा था तो हम एक ही सूड़ो फोर्स लेना पड़ता है अपोजिट टू दी acceleration of the box तो हमने दो तरह के इनर्शियल नॉन इनर्शियल फ्रेम्स की चर्चा यहां पर की आपको दिखाया हमारा जो लैब है जो टेबल है उसको हम इनर्शियल फ्रेम बोलेंगे धर्ती जो है वो खुद घूमती है और सुरज के भी चारोबकल घूमती है और चक्कर भी लगात है और इसलिए नॉन इनर्शियल है लेकिन उसमें जो नॉन इनर्शियलिटी है वो कम है काफी कम है और चोटे मोटी चीज़ों के लिए हम लोग को बहुत सॉफिस्टिकेडेड एक्स्परिमेंट अगर ना करें तो हम उसको इनर्शियल फ्रेम कहते है तो हमारी जो टेबल ह के अंदर में एक्सेलरेट कर रहा था एक खास दिशाम में उसको हमने एक्सेलरीशन दिया था और तब वहां पर हमें छद्म बल लगाने पड़े थे किदर फ्रेम के त्वरण के विपरीत और दूसरा फ्रेम हमने डिस्क को रोटेट करा करके बनाया था उसमें हमारा जो एक्स वाई आक्सेस थे थे वो रोटेट कर रहे थे आईसा पूरा एक्स वाई एक्सेस जो थे वोडुटी कर रहे थे जडे ऐक्स के परी तह यह रोतेशन हो रहा था तो इसस तरह के डिस्क में हमारे दो फिर से च्छादम बल लगाने और यह किदर यह बाहर के और केंद्र से बाहर के और और दूसरा कोरियोलिस फोर्स कोरियोलिस बल यह किदर यह जो विलासिटी है उस अब्जेक्ट की जिसको हम देख रहे हैं किसकी अपेक्षा मेरे घूमते फ्रेम की अपेक्षा घूमते फ्रेम पे मैंने एक्स वाई एक्सेस बनाये थे और उस पर पाक देखा था तो उसमें जो वेग है उसके परपेंडिक्लर वेग के लंबवत पर वेग के लंबवत जब बल लगता है तो चीजियें डिफलेक्ट करती हैं कर्व करती हैं वह यह आपने देखा उस पाथ था जो रास्ता था वह कर वो रहा था जिधर जा रहा था उसके परपेंडीकुलर डि Hahn में लम डिरेक्शन बल लगरा था तो उधर डिफलेक्ट हो रहा था तो उसको हम लोग कहते हैं कोरियोलिस बल हिम लोग अपने इस कोर्स में डिलेटिवि से दूसरे इनर्शियल फ्रेम में अगर मैं जाओं तब फिर यहां का की गती जो है यहां का की वेलासिटी है यहां का जो कुछ है वहां कैसा दिखेगा इसी की सारी चर्चा हम लोग इस कोर्स में special theory of relativity में करेंगे